तो चलिए स्टार्ट करते हैं फर्स्ट क्वेश्चन से। पहला क्वेश्चन हमारा, भारत में कहाँ दुनिया का सबसे ऊंचा ईवी चार्जिंग स्टेशन शुरू हो गया है? सही आंसर है ऑप्शन बी, काजा में। फ्रेंड्स, आपको बता देती हूँ कि काजा जो कि हिमाचल प्रदेश में है, तो भारत में काजा में दुनिया का जो सबसे ऊंचा ईवी चार्जिंग स्टेशन है ये शुरू हो गया है। और यहाँ पे ईवी का पूरा नाम है इलेक्ट्रॉनिक व्हीकल। और फ्रेंड्स, आपको बता दूं कि हिमाचल प्रदेश के काजा में जो विश्व का सबसे ऊंचा चार्जिंग स्टेशन है ये शुरू हो गया है। और जो गो ईगो कंपनी है, इस कंपनी ने काजा में इलेक्ट्रिक वाहनों का चार्जिंग स्टेशन स्थापित किया है। और यह ईवी स्टेशन इलेक्ट्रिक वाहनों का चार्जिंग स्टेशन स्थापित होने से काफ़ी फ़ायदा होगा। और फ्रेंड्स, ग्रीन पर्यावरण के लिए सार्थक होगा ईवी स्टेशन। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आएगा आपके एग्जाम के लिए। तो हमारे जो क्वेश्चन की टाइप है वो है दुनिया का सबसे ऊंचा। तो आइए दुनिया का सबसे ऊंचा इससे रिलेटेड टॉप फाइव स्टैटिक जी के जान लेते हैं। दुनिया का सबसे ऊंचा रोड टनल कौन सी है? अटल टनल, जो कहाँ पे है? हिमाचल प्रदेश में। नेक्स्ट है, दुनिया का सबसे ऊंचा टावर कौन सा है? बुर्ज खलीफा, कहाँ पे है? दुबई में। दुनिया का सबसे ऊंचा बांध कौन सा है? जिनपिंग वन। और जो दुनिया का सबसे ऊंचा रेलवे आर्च ब्रिज जिसका नाम है चिनाब ब्रिज, ये कहाँ पे है? जम्मू कश्मीर में। और दुनिया का सबसे लंबा और सबसे ऊंचा ऑब्जर्वेशन व्हील आइन दुबई कहाँ पे है? दुबई में। अगला क्वेश्चन करते हैं, digital quality of life index 2021 में जो भारत है ये कौन से स्थान पर है? सही आंसर है ऑप्शन बी उनसठवें। फ्रेंड्स, आपको बता देती हूँ कि हाल ही में एक इंडेक्स जारी किया गया है और जिसका नाम है digital quality of life index, और इसमें जो भारत है ये फिफ्टी नाइन्थ पोजीशन पर है। और आपको ये भी बता दूं कि जब भी किसी इंडेक्स वाले क्वेश्चंस की बात होती है तो उसमें टॉप तीन के नाम, उस इंडेक्स को जारी किसने किया है ये आपको पता होना चाहिए, और उस इंडेक्स में भारत का क्या स्थान है ये भी आपको पता होना चाहिए। तो आइए सबसे पहले जान लेते हैं कि digital quality of life index क्या है। फ्रेंड्स, आपको बता दूं कि online privacy solution provider Surfshark ने digital quality of life index 2021 को जारी किया है और इस अध्ययन में डिजिटल गुणवत्ता को परिभाषित करने वाले निम्न पांच बुनियादी आधारों को प्रमुखता दी गई है और जिनके आधार पर देशों को रैंकिंग प्रदान की गई है। और ये पांच पॉइंट्स हैं।
इंटरनेट की वहनीयता, इंटरनेट की गुणवत्ता, इलेक्ट्रॉनिक इंफ्रास्ट्रक्चर, इलेक्ट्रॉनिक सुरक्षा और इलेक्ट्रॉनिक गवर्नमेंट। तो इन सभी पॉइंट्स के आधार पर digital quality of life index 2021 को जारी किया है। तो आइए अब इस इंडेक्स में टॉप तीन देश के नाम जान लेते हैं। फर्स्ट पर है डेनमार्क, सेकंड पर है दक्षिण कोरिया और थर्ड पर है फिनलैंड। और भारत का स्थान मैंने आपको बता दिया फिफ्टी नाइन्थ। और इस सूचकांक को जारी किया है सर्फ शार्क ने। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आएगा आपके एग्जाम के लिए। अगला क्वेश्चन करते हैं, भारत ने किस देश के साथ सी टू हंड्रेड नाइन्टी फाइव एयरक्राफ्ट के लिए समझौता किया है? सही आंसर है ऑप्शन डी, स्पेन के साथ। तो भारत ने स्पेन देश के साथ सी टू हंड्रेड नाइन्टी फाइव एयरक्राफ्ट के लिए समझौता किया है। तो आइए इस क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंट डिस्कस कर लेते हैं। तो रक्षा मंत्रालय ने 56 सी टू हंड्रेड नाइन्टी फाइव मध्यम परिवहन विमानों की खरीद के लिए स्पेन की एयरबस डिफेंस एंड स्पेस के साथ करीब बीस हजार करोड़ रुपए के अनुबंध पर हस्ताक्षर किए हैं। और यह विमान जो है ये भारतीय वायुसेना के एवरो 748 विमानों का स्थान लेंगे। तो यहाँ पे बात है स्पेन की। आइए स्पेन के बारे में जान लेते हैं। जो स्पेन कंट्री है यूरोप महाद्वीप में है, राजधानी है मैड्रिड, करेंसी है यूरो और स्पेन के प्राइम मिनिस्टर हैं पेड्रो सांचेज। अगला क्वेश्चन हमारा, विश्व गुलाब दिवस कब मनाया गया है? सही आंसर है ऑप्शन बी 22 सितंबर को। तो 22 सितंबर को विश्व गुलाब दिवस मनाया जाता है। आइए जान लेते हैं ये दिवस हर साल क्यों मनाया जाता है। तो जो विश्व गुलाब दिवस है ये हर साल 22 सितंबर को कैंसर रोगियों के लिए मनाया जाता है और इस दिन कैंसर से प्रभावित लोगों को गुलाब का फूल देकर उन्हें उनके जीवन में खुशी और आशा जगाने का काम किया जाता है। और इस दिवस को मनाने का मुख्य उद्देश्य है कि कैंसर से पीड़ित मरीजों के अंदर मनोबल को जगाना है। और विश्व गुलाब दिवस 2021 की जो थीम है वो ये है, keep the gift alive. Important question आएगा आपके एग्जाम के लिए। और फ्रेंड्स अब मैं आपको सितंबर महीने के पिछले टॉप फाइव दिवस बता देती हूँ जो कि हम मना चुके हैं। अंतर्राष्ट्रीय चैरिटी दिवस कब मनाया गया है? 5 सितंबर को। राष्ट्रीय शिक्षक दिवस कब मनाया गया है? 5 सितंबर को। अंतर्राष्ट्रीय साक्षरता दिवस कब मनाया गया है? 8 सितंबर को।
राष्ट्रीय वन्यजीव दिवस कब मनाया गया है? चार सितंबर को। और नीले आसमान के लिए स्वच्छ हवा का अंतर्राष्ट्रीय दिवस कब मनाया गया है? सात सितंबर को। अगला क्वेश्चन करते हैं, कम्बरे वीजा ज्वालामुखी में बड़ा विस्फोट हुआ है, बताइए यह ज्वालामुखी किस देश में है? सही आंसर है ऑप्शन डी, स्पेन में। तो कम्बरे वीजा ज्वालामुखी में बड़ा विस्फोट हुआ है और यह ज्वालामुखी स्पेन कंट्री में है। और फ्रेंड्स यहाँ पे बात है ज्वालामुखी की। अब मैं आपको ज्वालामुखी से रिलेटेड स्टैटिक जीके बता देती हूँ। फर्स्ट है, ज्वालामुखी के कप आकार के मुंह को क्या कहा जाता है? आंसर है क्रेटर। नेक्स्ट है, विश्व का सबसे सक्रिय ज्वालामुखी कौन सा है? आंसर है किलामू। और फ्रेंड्स आपको ये भी याद रखना है कि स्ट्राम्बोली ज्वालामुखी को भूमध्य सागर का प्रकाश स्तंभ कहा जाता है। और अगर आपसे एग्जाम में पूछा जाए कि विश्व का सबसे ऊंचा ज्वालामुखी पर्वत कौन सा है, आपका आंसर होगा माउंट कोटोपैक्सी। और लंबे समय तक शांत रहे विस्फोट होने वाले ज्वालामुखी को क्या कहा जाता है? आंसर है प्रसुप्त ज्वालामुखी। काफ़ी बार एग्जाम में पूछा भी जा चुका है। और बैरन द्वीप जो है ये भारत का एकमात्र सक्रिय ज्वालामुखी है, ये भी आपको याद रखना है। और जो विश्व का सबसे विशाल ज्वालामुखी है वो है मोना लोआ। क्वेश्चन हमारा, देश भर में स्वास्थ्य सेवा को डिजिटल बनाने के लिए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने किस योजना को लॉन्च किया है? सही आंसर है ऑप्शन ए, प्रधानमंत्री डिजिटल स्वास्थ्य मिशन को। तो देश भर में स्वास्थ्य सेवा को डिजिटल बनाने के लिए पीएम नरेंद्र मोदी ने प्रधानमंत्री डिजिटल स्वास्थ्य मिशन को शुरू किया है। तो आइए इस मिशन का उद्देश्य जान लेते हैं। और प्रधानमंत्री डिजिटल स्वास्थ्य मिशन यानी कि पीएम डीएचएम का जो मुख्य उद्देश्य है वो ये है कि देश भर में स्वास्थ्य सेवा को डिजिटल बनाना है और जिससे एक देशव्यापी डिजिटल स्वास्थ्य पारिस्थितिक तंत्र तैयार किया जा सके और जो मरीजों को फ्रेंड्स अपने स्वास्थ्य रिकॉर्ड को डॉक्टरों और उनकी पसंद की स्वास्थ्य सुविधाओं के साथ साझा करने, एक्सेस करने और सहमति देने में सक्षम बनाएगा। और पीएमडीएचएम यानी कि प्रधानमंत्री डिजिटल स्वास्थ्य मिशन का जो उद्देश्य वो ये भी है कि सभी नागरिकों के लिए स्वास्थ्य आईडी के साथ सार्वभौमिक स्वास्थ्य कवरेज, डॉक्टरों और स्वास्थ्य सुविधाओं के लिए अद्वितीय पहचानकर्ता, व्यक्तिगत स्वास्थ्य रिकॉर्ड और टेलीमेडिसिन तथा ई फार्मेसी अन्य घटकों के साथ सार्वभौमिक स्वास्थ्य कवरेज प्रदान करने के लिए जो एक राष्ट्रव्यापी डिजिटल स्वास्थ्य बुनियादी ढांचा तैयार करना है। तो हमारे जो क्वेश्चन की टाइप है वो है योजना। तो अब मैं आपको पिछली टॉप फाइव योजना बता देती हूँ।
सहेली समन्वय योजना को शुरू किया है नई दिल्ली ने। नेक्स्ट है, प्रतिभाशाली लड़कियों के लिए सुपर 75 स्कॉलरशिप योजना को शुरू किया है जम्मू कश्मीर में। स्वर्ण जयंती नारी संबल योजना को शुरू किया है हिमाचल प्रदेश। मेजर ध्यानचंद स्टेडियम योजना को शुरू किया है राजस्थान। और कौशल्य मातृत्व योजना को शुरू किया है छत्तीसगढ़। अगला क्वेश्चन करते हैं, किस भारतीय पावर स्टेशन को अंतर्राष्ट्रीय हाइड्रो पावर एसोसिएशन यानी कि आईएचए के द्वारा प्रतिष्ठित ब्लू प्लैनेट पुरस्कार 2021 दिया गया है? सही आंसर है option A, Teesta five power station को। तो तीस्ता फाइव पावर स्टेशन जो कि भारतीय पावर स्टेशन है, तो इस पावर स्टेशन को अंतर्राष्ट्रीय हाइड्रो पावर एसोसिएशन यानी कि आईएचए के द्वारा प्रतिष्ठित ब्लू प्लैनेट 2021 अवार्ड से सम्मानित किया गया है। तो आइए इस क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंट डिस्कस कर लेते हैं। तो हिमालयी राज्य सिक्किम में स्थित एनएचपीसी के 510 मेगावाट उत्पादन क्षमता वाले तीस्ता फाइव पावर स्टेशन को अंतर्राष्ट्रीय हाइड्रो पावर एसोसिएशन के द्वारा प्रतिष्ठित ब्लू प्लैनेट पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। और आईएचए यानी कि international hydro power association London स्थित 120 देशों में कार्यरत गैर लाभकारी सदस्यता संघ है। और जो तीस्ता फाइव पावर स्टेशन है इसका निर्माण स्वामित्व और संचालन एनएचपीसी के द्वारा किया जा रहा है। और तीस्ता फाइव पावर स्टेशन जो है इसके लिए इस पुरस्कार की घोषणा वर्ल्ड हाइड्रो पावर कांग्रेस 2021 के दौरान की गई थी। और फिर सब मैं आपको भारत के टॉप फाइव पावर प्लांट बता देती हूँ। हाइड्रो इलेक्ट्रिक पावर प्लांट कहाँ पे है? महाराष्ट्र में। नेक्स्ट है Hirakud hydro electric power plant कहाँ पे है? ओडिशा में। Idukki hydro electric power plant कहाँ पे है? केरल में। Nagarjuna hydro electric power plant कहाँ पे है? आंध्र प्रदेश में। और जो Tehri hydro electric power plant है ये है उत्तराखंड में। अगला क्वेश्चन करते हैं, 400 डेज पुस्तक को किसने लिखा है? सही आंसर है ऑप्शन सी चेतन भगत ने। तो चेतन भगत ने 400 डेज बुक को लिखा है। और अब मैं आपको पिछली top five books and authors current affairs बता देती हूँ। फर्स्ट है bullets over Bombay Satya and the Hindi film gangster book को लिखा है उदय भाटिया ने। अब बांग्लादेश वार कमेंट्री 1971 बुक को लिखा है यूएल बरुआ ने। Human rights and the terrorism in India book को लिखा है सुब्रमण्यम स्वामी ने। और translating myself and others book को लिखा है झुम्पा लहरी ने।
नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, ग्लोबल गोलकीपर अवार्ड 2021 किसने जीता है? सही आंसर है ऑप्शन सी फुमजिले मलाम्बो एंगकुका ने। तो फुमजिले मलाम्बो एंगकुका ने ग्लोबल गोलकीपर अवार्ड 2021 जीता है। आइए जान लेते हैं इन्हें यह अवार्ड क्यों दिया गया है। सबसे पहले तो आपको पता होना चाहिए कि Bill and Melinda Gates Foundation के द्वारा दिए जाने वाला जो ग्लोबल गोलकीपर अवार्ड है, यह एक विशेष सम्मान है जो एक ऐसे राजनेता को दिया जाता है जिसने वैश्विक लक्ष्यों को हासिल करने की दिशा में देश या फिर वैश्विक स्तर पर प्रभावशाली नेतृत्व का परिचय दिया हो। और फुमजिले मलाम्बो एंगकुका को यह पुरस्कार लैंगिक समानता के लिए लड़ने और महिलाओं और लड़कियों पर कोविड नाइन्टीन महामारी के असमान प्रभाव को दूर करने के लिए उनकी निरंतर वकालत के लिए दिया गया है। और जो फुमजिले मलाम्बो एंगकुका हैं, ये दक्षिण अफ्रीका से बिलोंग करते हैं। इंटरनेशनल एस्ट्रोनॉमिकल यूनियन ने चंद्रमा के दक्षिणी ध्रुव पर चंद्र क्रेटर का नाम किसके नाम पर रखा है? सही आंसर है ऑप्शन बी मैथ्यू हैंसन के नाम पर। तो इंटरनेशनल एस्ट्रोनॉमिकल यूनियन ने चंद्रमा के दक्षिणी ध्रुव पर जो चंद्र क्रेटर है इसका नाम रखा है मैथ्यू हैंसन के नाम पर। तो आइए इस क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंट डिस्कस कर लेते हैं। तो इंटरनेशनल एस्ट्रोनॉमिकल यूनियन ने आर्कटिक खोजकर्ता मैथ्यू हैंसन के नाम पर चंद्रमा के दक्षिणी ध्रुव पर एक चंद्र क्रेटर का नाम रखा है। और जो मैथ्यू हैंसन है ये एक अश्वेत व्यक्ति थे जो 1909 में दुनिया के शीर्ष पर पहुंचने वाले पहले लोगों में से एक थे। और इंटरनेशनल एस्ट्रोनॉमिकल यूनियन का मुख्यालय है फ्रांस के पेरिस में।